Hello students, welcome to my channel. Students, जैसा कि आप सभी के लिए बहुत शॉक्ड करने वाली यहाँ पर न्यूज़ है और मुझे भी ये सुनाते हुए अच्छा नहीं लग रहा है। मुझे उम्मीद थी कि कुछ टाइम बाद ही ये डेट आएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। हाईकोर्ट द्वारा मध्य प्रदेश जिला न्यायालय भर्ती परीक्षा में स्टेनोग्राफर और जो टाइपिस्ट के लिए जो वैकेंसी थी उसकी एग्जाम डेट यहाँ पर इशू कर दी गई है। ये लेटर है, हाईकोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड है और हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर स्पष्ट दे दिया है कि देखिए, वे अभ्यर्थी जो एक से अधिक ग्रुप की मुख्य परीक्षाओं हेतु सफल हुए हैं एवं जिन्होंने पोर्टल शुल्क भी जमा किया है, उनके लिए प्रत्येक ग्रुप हेतु पृथक पृथक आवेदन पत्र भेजना अनिवार्य है। एक ही आवेदन पत्र पर अन्य ग्रुप का उल्लेख करके प्रत्येक करने, प्रेषित करने पर आवेदन पत्र एक से अधिक ग्रुप हेतु स्वीकार नहीं होगा। तो सबसे पहली बात कि आपको ए, अगर आपका ग्रुप ए में हुआ है तो उसके लिए अलग और ग्रुप बी में हुआ है तो उसके लिए अलग। हालांकि मुझे ऐसा लग रहा था, आपको मैंने जानकारी भी दी थी कि आपको वैसा ही करना है, लेकिन यहाँ पर तो माजरा ही अलग हो गया है और यहाँ पर जो पहला फॉर्म जैसा भरना बताया था बिल्कुल उससे अलग ही बात हो गई है। तो सबसे पहले तो आपको ये करना है। उसके बाद यहाँ पर शीघ्र लेखक, शीघ्र लेखक ग्रेड थ्री, शीघ्र लेखक ग्रेड थ्री में कोर्ट मैनेजर स्टाफ का ग्रुप ए की मुख्य परीक्षा 20/2/2023 सोमवार को एवं सहायक ग्रेड तीन ग्रुप बी की मुख्य परीक्षा दिनांक 20/2/2023 व दिनांक 21/2/2023 को विभिन्न पालियों में जबलपुर में स्थित परीक्षा केंद्र पर आयोजित करी जाएगी। देखिए यहां पर आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी मतलब प्रॉब्लम वाली बात आ गई है कि 20 फरवरी और 21 फरवरी को आपका एग्जाम हो जाएगा, जिसका किसी ने सोचा भी नहीं था। हमें भी उम्मीद थी, हमने भी आप लोगों को बताया था कि लगभग 10 तारीख तक तो आपके फॉर्म ही भरे जाएंगे, वो वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट जाएंगे और कम से कम 10 दिन उन्हें लगेंगे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने में, उसके बाद आपको डेट देंगे। लेकिन हाईकोर्ट कुछ और ही सोचे था और उसने डेट आपकी अभी ही यहाँ पर, यहाँ पर दे दी है। एक बात और बच्चों यहां पर कि सबसे बड़ी बात कि जैसे जिनके ग्रुप ए और ग्रुप बी में पेपर निकला हुआ है, अब उन्होंने सिर्फ एक ही बार अपने डॉक्यूमेंट सेंड करे हैं और उसमें उन्होंने स्टेनो के लिए उनका ग्रुप ए है, जैसे उनका शॉर्ट हैंड में भी है और उनका ग्रुप बी में भी मतलब टाइपिस्ट में भी हुआ है। अभी उन्होंने क्या करा है कि हमारी बात मान के या किसी और टीचर की बात मान के या अपने नॉलेज से उन्होंने सिर्फ एक ही फॉर्म भेजा है ग्रुप ए का भर के।
अब लेकिन यहाँ पर इन्होंने पॉइंट में कह दिया कि वे अभ्यर्थी जो एक से अधिक ग्रुप में मुख्य परीक्षाओं हेतु सफल हुए हैं, जिन्होंने पोर्टल शुल्क भी जमा किया है, उनके लिए प्रत्येक ग्रुप हेतु पृथक पृथक आवेदन पत्र भेजना अनिवार्य है। तो भाई अब पृथक पृथक की बात आ गई है, तो आप ऐसा करिए कि आप एक बार भेज चुके हैं, आप एक बार और एक फॉर्म ग्रुप बी का भर के और भेज दीजिए, ताकि आपके दोनों फॉर्मों की आपकी यहाँ पर रहे कि आपको दोनों एग्जाम में बैठने के लिए दिया जाए, आपको बाहर ना किया जाए। अभी शॉक्ड करने वाली ये न्यूज थी इस एग्जाम की, इसको आप बड़े ध्यान से देखकर इस एग्जाम की प्रिपरेशन आज से ही करिए और आप ज्यादा दिन आप फॉर्म को वहां पर जमा करने में मत लगाइए, आप रात दिन आप तैयारी कीजिए, कुछ भी और सब कुछ छोड़कर सिर्फ और सिर्फ आपको तैयारी करना है 20 और 21 तारीख में होने वाले एग्जाम के लिए। इसका जो आपका रहेगा एडमिट कार्ड, वो देखिए यहाँ पर 16/2/2023 से डाउनलोड कर प्राप्त कर सकते हैं, मतलब 16 तारीख से आपको एडमिट कार्ड निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, आप तब कर पाएंगे। अब मेन बात है कि भाई अब डेट आ गई है और पेपर आपको देना ही है, 20-25 दिन बचे हुए हैं, तो अब क्या करें? तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन करना है तो यूट्यूब पर इनफ वीडियोस डली हुई हैं, लेकिन अगर आप सीक्वेंस से चाहते हैं तो हमारा कोर्स है शॉर्ट हैंड के लिए और टाइपिस्ट के लिए, आप चाहें तो इस कोर्स को ले सकते हैं। हो सकता है आपको लगे कि सर ऐड कर रहे हैं, लेकिन बच्चों हम ऐड का मतलब नहीं है यहाँ पे, मेन मकसद है हमारा कि आप लोगों को बेस्ट कंटेंट मिल सके। और बेस्ट कंटेंट कैसे, तो देखिए यहाँ पर आपको 40 वर्ड कोर्ट मैटर डिक्टेशन, 45 और संपादकीय matter dictation, 45 word court matter dictation, 45 word संपादकीय matter dictation, 50 word court matter dictation, 50 word संपादकीय मैटर डिक्टेशन, और यहाँ पर आपको फीमेल वॉइस में भी डिक्टेशन मिलेंगी, 2015-2017 की भी डिक्टेशन मिलेंगी, तो आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। और अभी आपको इनफ डिक्टेशंस मिलने वाली हैं, आपको अब 20 तारीख तक लगातार आपको डिक्टेशंस मिलेंगी डेली की डेली। तो अगर आप ये कोर्स ले सकते हैं, क्योंकि देखिए नौकरी आपको हर बार नहीं मिलेगी, हर बार चांस नहीं मिलेगा, 20 तारीख तक की बात है, आपका एग्जाम हो जाएगा। उस बीच में यदि आपने इन कोर्स को लेके, क्योंकि देखिए सिर्फ आप ही एक ऐसे स्टूडेंट नहीं है जो पेपर दे रहे हैं, आपके जैसे पचासों स्टूडेंट पेपर दे रहे हैं, कुछ तो सेंटर पे भी तैयारी कर रहे हैं, प्लस अपने घर पर भी कर रहे हैं। तो आपको अपने घर पर ज्यादा से ज्यादा सेंटर पे आप एक घंटे कर पाएंगे, दो घंटे कर पाएंगे, लेकिन अगर आप घर पे बैठे हैं तो आप पांच-पांच घंटे तक प्रैक्टिस कर सकते हैं। और लगभग 300 मैटर तो अभी अपलोड है डिक्टेशन के रूप में, और प्लस आपको डेली के अब 2 से 3 मैटर या 4 मैटर हम नए अपलोड करेंगे, तो आपके लिए इनफ कंटेंट हो जाएगा प्रिपरेशन के लिए। 20 दिन में भी आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो कुछ भी मत सोचिए, सिर्फ और सिर्फ छह सौ रुपए की बात है। आप कोर्स को आज ही ले लीजिए ताकि आपको बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट प्रोवाइड हो सके, क्योंकि यहाँ पर डिक्टेशन के साथ आपको पीडीएफ भी अवेलेबल हो जाएंगी। तो मेरा कहना है स्टूडेंट्स, अभी तक आपने हम पर विश्वास बनाया, इस कोर्स को लेकर भी आप हम पर विश्वास करिए, आप लोगों की बहुत अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी और आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। साथ में ये टाइपिस्ट के लिए था, इसी प्रकार से स्टेनो वालों के लिए हमने नब्बे वर्ड, अस्सी वर्ड और सौ वर्ड की डिक्टेशन प्रोवाइड करी है। शॉर्ट हैंड वाले बच्चे भी प्रिपरेशन के लिए डिक्टेशन अगर उनके पास में नहीं है तो वो इस कोर्स को ले सकते हैं। मैं फिर रिपीट करूंगा, जिन्होंने ग्रुप ए का फॉर्म भरा था वो ग्रुप बी में भी वे पास आउट हुए थे, तो अभी अगर उन्होंने हमारी बात मान के या किसी और टीचर की बात मान के ग्रुप ए का फॉर्म के साथ में ही आपने सिर्फ जानकारी भेजी है तो डरने की बात नहीं है। आप ग्रुप बी का फॉर्म फिर से भर के फिर से वही डॉक्यूमेंट लगा के और हाई कोर्ट में जमा कर सकते हैं। आपका इस प्रोसेस को करेंगे तो आपका यहाँ पर फॉर्म भर जाएगा और आप दोनों परीक्षाओं में बैठने के लिए यहाँ पर स्वीकार कर लिया जाएगा और आप बैठने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। स्टूडेंट्स, यदि हमारी वीडियो इंफॉर्मेशन हमारी हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।